पहली तकनीक जिसकी हम बात करते हैं वो है इमेज या सेल्फ इंड्यूस्ड ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें हम कहते हैं कि हम किसी चीज़ का चित्रण करते हैं तो वो चित्र की वजह से आपको अच्छा याद रहेगा। इसी तरीके से अगर कोई चीज़ आपने पढ़ी है तो सुनी है, सुनी हुई चीज़ ज़्यादा अच्छे से याद रहेगी। कई जगह हम Mnemonics का इस्तेमाल करते हैं। जैसे एक छोटे बच्चे को आप गाय के बारे में पढ़ा रहे हैं तो आपने गाय का चित्र दिखा दिया और सी ओ डब्ल्यू काउ लिख दिया, तो वो उन दोनों के बीच में एक बहुत बेहतरीन एसोसिएशन डेवलप कर सकता है। इसी तरीके से Chunking की जाती है। जैसे अगर मैं नंबर बोल दूं one eight zero zero one one zero zero, तो यहाँ पर क्या हुआ one eight zero zero one one zero zero, अगर मैं इसको चार चार के ग्रुप में डिवाइड कर दूँ तो आपके लिए याद रखना, बोलना आसान हो जाएगा। अगर मैं आठों के आठों नंबर एक साथ बोल दूं तो वो निश्चित तौर पे समझना और याद रखना मुश्किल होगा। तो इसको बोलते हैं चंक, किसी एक बड़ी चीज़ को छोटे-छोटे ग्रुप में डिवाइड करके याद रखना। फिर होता है फर्स्ट लेटर टेक्निक। जैसे हम इंद्रधनुष देखते हैं तो इंद्रधनुष में सात रंग देखे जाते हैं। विबग्योर जिन्हें कहा जाता है, वी से वॉयलेट या बैंगनी, आई से इंडिगो, बी से ब्लू, इस तरीके से। तो आपने हर कलर का या हर रंग का पहला अक्षर याद रख लिया और आपने अपना एक निमोनिक बना लिया है। इसी तरीके से की-वर्ड मेथड होता है, मतलब आपने जो भी चीज़ पढ़ी है, समझी है, आप उसका एक मुख्य शब्द याद रखेंगे और उस मुख्य शब्द को याद रखने से आपको वो पूरा कॉन्सेप्ट समझ में रहेगा। अगला होता है मेथड ऑफ लोकाई। मेथड का मेथड ऑफ लोकाई का मतलब ये होता है कि जो भी चीज़ें हैं आप उसको एक के बाद एक सीरियल ऑर्डर में रखने की कोशिश करते हैं और ये सीरियल ऑर्डर की वजह से आपको वो याद रह जा सकता है। जैसे मान लीजिए मुझे घर के लिए सामान खरीदना है, तो मैं जब मार्केट गई तो सबसे पहले मैंने सोचा किचन में क्या-क्या चीज़ें चाहिए, रसोई में क्या-क्या चीज़ें चाहिए, बेडरूम में क्या-क्या चीज़ें चाहिए, आपके डाइनिंग रूम में क्या-क्या चीज़ें चाहिए। इस तरीके से एक कमरे से दूसरे कमरे आप जाते जाएंगे और आप उससे जुड़े हुए सामग्री लेते जाएंगे। तो ये हो गया आपका सीरियल जो आप कंप्लीट करते हैं, जिसको हम मेथड ऑफ लोकाई कहते हैं। अब निश्चित तौर पे Mnemonics के अपने फ़ायदे होते हैं, वो डीप लेवल लर्निंग को बढ़ाता है। जो अगर आप एक जैसी चीज़ें, दो एक जैसी चीज़ों को याद रखने की कोशिश कर रहे हैं तो उसके द्वारा जो जनरेट हुआ हुआ इंटरफेरेंस होता है वो मिनिमम हो जाता है और रिट्राइवल क्यूज़ की सहायता से आप अपनी लर्निंग को बेहतर बना सकते हैं, जिसको हम P Q R S T बोलते हैं। बहुत ही आसान निमोनिक है वापस याद रखने के लिए। से पी से प्रीव्यू, मतलब आप पहले उस चीज़ को एक ऊपर के स्वरूप में समझने की कोशिश करेंगे। क्यू से क्वेश्चन, मतलब आप उस पर प्रश्न उत्पन्न करने की कोशिश करेंगे। आर से रीड, आप उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। एस से सेल्फ रेसिटेशन, आप उसे पुनः बोलने की कोशिश करेंगे। और टी से टेस्ट, मतलब आप ये चेक करेंगे कि जो आप बोल रहे हैं वो सही है या नहीं है। तो यहाँ पर P Q R S T technique, ये भी एक निमोनिक है जिसके द्वारा आप रिट्राइवल क्यूज़ को याद रख सकते हैं। तो इस कक्षा में हमने समझा कि किस तरीके से स्मृति और स्मृति से जुड़े हुए कॉन्सेप्ट यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है। आगे की कक्षाओं में हम मनोविज्ञान से जुड़े हुए और भी महत्वपूर्ण अध्याय लेके आएंगे। बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।